नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों, static gk की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक और static gk के इंपॉर्टेंट पॉइंट। bharat में अभी तक जितने भी मेडल आए हुए हैं ओलंपिक्स में, उनको किसने जीता है, किन क्षेत्र में जीता है, यानी किस खेल के लिए जीता है और कहां-कहां का वो ओलंपिक था, तो पूरा हम लोग जानेंगे दोस्तों। यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनता है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन क्यों ना कर रहे हो, अगर आपने पिछले दिनों में एग्जाम्स दिए होंगे तो आपको यहाँ से क्वेश्चंस जरूर देखने को मिलेंगे। और हाँ दोस्तों, आने वाले दिनों में tokyo olympic होने वाला है इसी वर्ष, तो यहाँ से क्वेश्चन तो बनना लगभग तय ही समझिए। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल भी प्रोवाइड की जाएगी, जैसा कि आपको सभी static gk की वीडियोज़ का प्रोवाइड किया जाता है। कहाँ पर मिलेगा? एमजेटी ऐप पर। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, एमजेटी ऐप डाउनलोड कीजिए, फ्री में पीडीएफ इसकी डाउनलोड कीजिए, क्विज वगैरह भी सब कुछ आपको वहीं पर मिलेगी। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सीरियल वाइज कि कब से ओलंपिक्स में bharat मेडल जीतना शुरू किया है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला मेडल आया था bharat को सिल्वर मेडल 1900 में, सन 1900 में। हालांकि तब bharat आज़ाद नहीं था, आप सभी लोग जानते हैं bharat आज़ाद हुआ 1950 के बाद से। तो 1950 के बाद से bharat आज़ाद हुआ, लेकिन भारतीय जो थे ये olympic me medal बहुत पहले से ही जीतते आ रहे हैं। 1900 ईस्वी में पेरिस में हुआ था पेरिस ओलंपिक, इसमें नॉर्मन प्राचर्ड नाम का, नॉर्मन प्राचर्ड नाम के एक धावक ने जीता था मेडल, सिल्वर मेडल bharat की तरफ से, ठीक है, 200 मीटर बाधा दौड़ के लिए। और इन्होंने ही सेम ओलंपिक में, यानी उसी वर्ष पेरिस ओलंपिक में ही एक और मेडल जीता, सेम मेडल जीता, सिल्वर मेडल वो भी था, वो 200 मीटर की दौड़ के लिए था। तो 200 मीटर की बाधा दौड़ और 200 मीटर की दौड़ दोनों में नॉर्मन प्राचर्ड ने जीता था मेडल, सिल्वर मेडल, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद दोस्तों हॉकी का नंबर आता है। हॉकी में दोस्तों इंडिया टॉप पर रहा है। हॉकी में इंडिया के 8 गोल्ड हैं। कितना गोल्ड है? 8 गोल्ड हैं हॉकी के इंडिया के ओलंपिक्स में। देखिए कौन कौन सा है। सबसे पहले 1928 में गोल्ड जीता था एम्स्टर्डम ओलंपिक में, एम्स्टर्डम के ओलंपिक में पुरुष हॉकी टीम ने जीता था गोल्ड। फिर 1932 का हॉकी हुआ, उसमें भी bharat की हॉकी ने जीता था गोल्ड, लॉस एंजल्स में हुआ, अमेरिका में हुआ। इसके बाद वाला जो हुआ बर्लिन, बर्लिन में भी पुरुष हॉकी टीम ने जीता गोल्ड मेडल 1936 में। लंदन में ओलंपिक हुआ, लंदन में, बर्लिन देखिए ध्यान रखिएगा, बर्लिन जर्मनी में है, लंदन जो है इंग्लैंड में है, ये सभी ध्यान रखते जाइए। 1948 में हुआ, इसमें भी पुरुष हॉकी टीम ने गोल्ड जीता। देखिए 1936 के बाद 1940 में इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि उन्नीस सौ उनतालीस से दोस्तों शुरू हो गया था विश्व युद्ध, आप सभी को पता है उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक चला, तो 1940 में होने वाला था लेकिन विश्व युद्ध के चलते कैंसिल हो गया। फिर 1944 में होने वाला था, फिर भी विश्व युद्ध चल ही रहा था तो नहीं हो पाया। तो फिर 1948 में हुआ था ओलंपिक, और london olympics हुआ, उसमें भी bharat ने गोल्ड मेडल जीता। इसके बाद दोस्तों उन्नीस में भी bharat ने गोल्ड जीता। लेकिन यही उन्नीस सौ बावन ओलंपिक में एक और मेडल आया था bharat की तरफ से, ब्रॉन्ज मेडल आया था, bharat को मिला था, कांस्य पदक मिला था केडी जाधव, केडी जाधव जी ने जीता था कुश्ती में, ठीक है, रेसलिंग के लिए जीता था हेलसिंकी ओलंपिक में, ठीक है। तो हेलसिंकी ओलंपिक में दो मेडल आया, इसको भी ध्यान रखिएगा आप लोग। एक तो गोल्ड आया पुरुष हॉकी टीम ने जीता है और एक आया है ये ब्रॉन्ज मेडल। इसके बाद मेलबर्न ओलंपिक होता है, मेलबर्न ओलंपिक में दोस्तों उन्नीस सौ छप्पन में इसमें भी पुरुष हॉकी टीम ने गोल्ड जीता है। देखिए आठ गोल्ड जीते हैं भारतीय हॉकी टीम ने, कितने गोल्ड? आठ गोल्ड, जिसमें छह बार तो लगातार गोल्ड थे। ये उन्नीस सौ साठ में थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था मामला, इसमें सिल्वर मिला था, ठीक है, उन्नीस सौ साठ में सिल्वर मिला था। देखिए यहाँ से अगर आप क्वेश्चन बनाना चाहोगे तो हर एक पोजीशन पर क्वेश्चन बन सकता है। जैसे आपसे पूछ लिया गया कि कब कब ओलंपिक युद्ध विश्व युद्ध के चलते कैंसिल किया गया था, या फिर bharat ने उन्नीस सौ छत्तीस के बाद गोल्ड कब जीता हॉकी में, तो ये भी आप बता सकते हैं, क्योंकि दो दो विश्व युद्ध के चलते तो दो ओलंपिक हो ही नहीं पाया था। तो उन्नीस सौ छत्तीस के बाद उन्नीस सौ अड़तालीस का जो ओलंपिक हुआ उसमें bharat ने जीता गोल्ड, ठीक है। इसके बाद bharat ने बीच में उन्नीस सौ साठ में या उन्नीस सौ साठ का जो ओलंपिक हुआ उसमें कौन सा मेडल जीता, तो सिल्वर मेडल जीता था। लगातार कितने गोल्ड जीते, छः गोल्ड लगातार जीते हैं लगातार ओलंपिक्स में, ठीक है। इसके बाद फिर सिल्वर आया, उसके बाद फिर जो हुआ tokyo olympic का, इसमें एक बार फिर से पुरुष हॉकी टीम ने गोल्ड जीत लिया। tokyo olympic, ध्यान रखिएगा टोक्यो जापान में है और टोक्यो में ही तो इस बार भी होने वाला है दो हज़ार इक्कीस का, ठीक है, अभी अगस्त महीने में शुरू होने जा रहा है। और हालांकि इसका नाम कहा जाएगा tokyo olympic 2020 ही, क्योंकि ये पिछली वर्ष होने वाला था, कोविड नाइन्टीन के चलते ये टला हुआ है। रोम दोस्तों कहाँ पर है? रोम इटली की राजधानी है। ओके, चलिए इसके बाद ब्रॉन्ज मेडल जीता उन्नीस सौ अड़सठ में मैक्सिको में, मैक्सिको में पुरुष हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। इसके बाद एक और ब्रॉन्ज मेडल आया म्यूनिख ओलंपिक में उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। ओके, मैक्सिको तो मैक्सिको देशी है, म्यूनिख जो है ये जर्मनी, जर्मनी में है म्यूनिख, ठीक है। जर्मनी ओलंपिक में जब हुआ उन्नीस सौ बहत्तर में, तब वहाँ पर पुरुष हॉकी ने एक बार फिर से ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। फिर होता है मॉस्को ओलंपिक उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ अस्सी में दोस्तों गोल्ड मेडल जीता पुरुष हॉकी टीम ने मॉस्को ओलंपिक में। यहाँ पर आप देख रहे हैं दोस्तों जो भी ओलंपिक हुआ है उसमें भारतीय हॉकी टीम ने कुछ ना कुछ मेडल जरूर जीता था। यही वजह थी कि भारतीय हॉकी टीम को दोस्तों नेशनल गेम का भी दर्जा दिया गया। मॉस्को कहाँ पर है? रसिया की राजधानी है। तो उन्नीस सौ अस्सी में जो हुआ मॉस्को में ओलंपिक, उसमें पुरुष हॉकी टीम ने गोल्ड मेडल हासिल किया। अगला है, अगला इसके बाद दोस्तों अटलांटा में हुआ उन्नीस सौ छियानवे में, इसमें लिएंडर पेस, ये देखिए लिएंडर पेस ने लॉन टेनिस में जीत लिया ब्रॉन्ज मेडल, कांस्य पदक। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए आपको दे दिया जाएगा ऑप्शन पूछा जाएगा इनमें से कौन से खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल ओलंपिक में नहीं जीता है या ओलंपिक में कोई मेडल जीता है, या फिर पूछ लेगा सिल्वर मेडल किसने जीता है। तो चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, उनमें से पूछ लिया जाएगा। क्वेश्चन बनाने का तरीका होता है एग्जामिनर का। इसके बाद देखिए एक और ब्रॉन्ज मेडल आया इसके बाद वाले ओलंपिक में, सन 2000 में जो ओलंपिक हुआ सिडनी में हुआ, ठीक है। सिडनी कहाँ पर है? ये ऑस्ट्रेलिया में है। अटलांटा कहाँ पर है? अटलांटा है दोस्तों ये है जॉर्जिया में। कहाँ पर? जॉर्जिया में है अटलांटा। तो सिडनी में देखिए कर्लम, कर्णम मल्लेश्वरी ने जीता है भारोत्तोलन में। ये भारोत्तोलन का पहला मेडल था भारत का, ठीक है। कर्णम मल्लेश्वरी ने जीता, ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता है। लॉन टेनिस में लिएंडर पेस ने जीता भारत के लिए, ये भी लॉन टेनिस में भारत के लिए पहला मेडल था, ओके। इसके बाद देखिए सिल्वर मेडल आया 2004 के एथेंस ओलंपिक में। एथेंस कहाँ पर पड़ता है? ग्रीस में पड़ता है। कहाँ पर? ग्रीस में, एथेंस में पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर राज्यवर्धन सिंह राठौर जी ने जीता है निशानेबाजी के लिए। अभी राज्यवर्धन सिंह राठौर जी दोस्तों खेल मंत्री थे, खेल मंत्री थे, किरण रिजिजू जी से पहले यही थे खेल मंत्री। तो निशानेबाजी में इन्होंने जीता था सिल्वर मेडल एथेंस ओलंपिक में। इसके बाद दोस्तों 2008 में होता है बीजिंग ओलंपिक, बीजिंग चाइना में है, और इसमें ब्रॉन्ज मेडल जीता है विजेंद्र कुमार ने। इसी ओलंपिक में दो आए ब्रॉन्ज मेडल, एक सुशील कुमार को कुश्ती के लिए रेसलिंग के लिए आया और विजेंद्र कुमार मुक्केबाजी के लिए बॉक्सिंग के लिए जीते हैं, ठीक है। तो 2008 में दो ब्रॉन्ज मेडल आए, एक गोल्ड भी आया था 2008 के ओलंपिक में। 2008 का ओलंपिक देखिए अभिनव बिंद्रा ने जीता था निशानेबाजी के लिए गोल्ड। क्या जीता था? गोल्ड जीता था निशानेबाजी में बीजिंग में, बीजिंग ओलंपिक में 2008 में। ये भारत का पहला इंडिविजुअल गोल्ड है, ठीक है, भारत का पहला और वर्तमान में अभी तक किसी ने और इंडिविजुअल गोल्ड नहीं जीता है। आप लोग देख लेंगे पूरी लिस्ट, तो आपको कहीं पर भी कोई भी गोल्ड नहीं दिखेगा। देखिए वो पुरुष हॉकी टीम जो है वो तो टीम के लिए हुआ, लेकिन इंडिविजुअल अगर पूछा जाए तो इंडिविजुअल गोल्ड नहीं आया था, ठीक है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए अभिनव बिंद्रा ने इंडिविजुअल गोल्ड जीता है भारत के लिए निशानेबाजी यानी शूटिंग में, ओके। लंदन, london olympic हुआ 2012 का ओलंपिक, तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि 2012 का ओलंपिक कहाँ पर हुआ था। देखिए वेन्यू भी पूछा जा सकता है, ये जो वेन्यू होता है कहाँ पर ओलंपिक हुआ ये भी पूछा जा सकता है। योगेश्वर दत्त ने कुश्ती में यानी रेसलिंग में जीता, ब्रॉन्ज मेडल जीता। गगन नारंग ने निशानेबाजी में शूटिंग में जीता है ब्रॉन्ज मेडल 2012 के ही लंदन ओलंपिक में। MC Mary Kom, Mary Kom ने दोस्तों मुक्केबाजी में ब्रॉन्ज मेडल जीता था 2012 के लंदन ओलंपिक में। और Sayna Nehwal ये Badminton में जीती थी दोस्तों ब्रॉन्ज मेडल। Badminton का पहला मेडल किसने जीता भारत के लिए? Sayna Nehwal ने जीता 2012 में लंदन ओलंपिक में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता। देखिए दोस्तों लंदन ओलंपिक में छह मेडल आए थे, छह मेडल में चार थे ब्रॉन्ज मेडल और दो था सिल्वर मेडल। ध्यान रखिएगा, चार ब्रॉन्ज दो सिल्वर मेडल था london olympics 2012 में। देखिए सिल्वर मेडल किसने किसने जीता था? london olympics में सिल्वर मेडल जीता सुशील कुमार ने, कुश्ती में जीता। और एक और मेडल आया विजय कुमार, विजय कुमार भी निशानेबाजी में जीते थे, यानी शूटिंग में जीते थे ये london olympics में सिल्वर। तो दो सिल्वर चार ब्रॉन्ज मेडल। इसके बाद आता है 2016 का ओलंपिक। 2016 का ओलंपिक दोस्तों ये रियो डी जेनेरियो में हुआ, ये rio olympic के नाम से जाना जाता है दोस्तों। और रियो डी जेनेरियो ब्राजील में है। कहाँ पर है? ब्राजील में। तो ब्राजील में ये हुआ 2016 में। इसमें एक ब्रॉन्ज मेडल आया था इंडिया को और एक सिल्वर मेडल मिला था। ब्रॉन्ज मेडल में दोस्तों साक्षी मलिक ने जीता था। साक्षी मलिक रेसलिंग की हैं, ठीक है, महिला रेसलर हैं bharat की, और इन्होंने जीता ब्रॉन्ज मेडल। सिल्वर मेडल जीता था P V Sindhu ने। देखिए अगर आप Badminton की अगर बात करें तो Badminton में दोस्तों सबसे पहले Sayna Nehwal ने जीता, ब्रॉन्ज मेडल जीता 2012 के london olympics में। इसके बाद सिल्वर मेडल जीता रियो डी जेनेरियो 2016 के ओलंपिक में P V Sindhu ने, वो सिल्वर मेडल था। क्लियर, Badminton का हो गया। अब यहाँ पर देखिएगा अगर सबसे ज़्यादा मेडल की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा मेडल आप सबको पता है हॉकी में आया, ठीक है, पुरुष हॉकी टीम ने जीता सबसे ज़्यादा मेडल। टोटल 11 मेडल जीते हैं पुरुष हॉकी टीम ने, जिसमें से दोस्तों 8 गोल्ड है। अब इन 8 गोल्ड में 6 लगातार गोल्ड है, ठीक है। इसके बाद 2 ब्रॉन्ज मेडल है, 2 ब्रॉन्ज मेडल है और एक है सिल्वर मेडल हॉकी में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद अगर पूछा जाए इंडिविजुअल में सबसे ज़्यादा मेडल किसने आया है, किस खेल में आया है bharat में, तो इंडिविजुअल में सबसे ज़्यादा खेल में आया है कुश्ती में। किसमें? कुश्ती में। कुश्ती यानी रेसलिंग। रेसलिंग में दोस्तों 5 मेडल आए हैं, ध्यान रखिएगा 5 मेडल आए हैं। इसके बाद निशानेबाजी में आया है, निशानेबाजी में 4 मेडल आए हैं। क्लियर। तो ये हर प्रकार से क्वेश्चन एग्जामिनर तोड़ के बना सकता है और हर प्रकार से मैंने बताने की कोशिश की है। इसके अलावा भी अगर आपको लगता है कि आपको इस वीडियो से और भी क्वेश्चंस बना सकते हो आप, तो आप बना करके अपने हिसाब से पढ़ लीजिएगा। इसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी हमारे एप्लीकेशन पर। छोटी सी वीडियो थी, इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और डेली 8 बजे इवनिंग में दोस्तों आप लोग तैयार रहा कीजिए, 8 पीएम पर डेली एक वीडियो आपसे आती है। एक एक टॉपिक करके मैं आपका पूरा का पूरा static gk कवर अप कराने वाला हूँ, तो पूरा आप लोग ध्यान से देखा कीजिए वीडियो। डेली इवनिंग में 8 बजे आ जाया कीजिए, वीडियो आपको रोजाना मिलेगी और पीडीएफ भी आपको इसकी रोजाना मिलेगी। जिन वीडियो की हो सकेगी क्विज देना तो उनको मैं क्विज भी प्रोवाइड करवा दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों अब अगली वीडियो में। वीडियो को पूरा एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक और शेयर करने के लिए और भी ज़्यादा धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।